Good morning students. बच्चों हम लोग Boat And Stream पढ़ रहे थे। Boat and Stream के एग्जाम्पल आपको बता चुके थे, तभी आज स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन। तो आज का जो पहला क्वेश्चन है, पहला क्वेश्चन देखिएगा। देखिए क्वेश्चन पहले आराम से आप लोग पढ़ा करिए, इसके बाद क्वेश्चन को समझा करिए। सवाल सारे बहुत आसान होते हैं, ठीक है। कैसे क्या करना है सवाल देखिए। क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन ये, एक तैराक की चाल धारा की दिशा में दस किलोमीटर प्रति घंटे तथा धारा के विपरीत छह किलोमीटर प्रति घंटे, धारा का वेग और शांत जल में तैराक की चाल क्या है। अच्छा, हमने आपको ये सिखाया था, आपको याद होगा कि जब भी धारा की दिशा में चाल दी जाए, माना धारा की दिशा में चाल x है और धारा की विपरीत दिशा में चाल y है, तो धारा की दिशा में चाल, धारा की विपरीत दिशा में चाल, दोनों को जोड़ के दो का भाग दे दें, तो जब दोनों को जोड़ के दो का भाग देंगे तो ये होगी शांत जल में नाव की चाल या तैराक की चाल। जब आप दोनों को घटा के दो का भाग देंगे तो ये क्या होगी, धारा की चाल। ये आपकी क्या है, धारा की चाल। अब देखिए उसने क्वेश्चन में बोला क्या है कि धारा की दिशा में उसकी चाल दस है और विपरीत कितना है, छह। तो यहाँ पे x का जो मान दिया है वो दस है और जो y का मान दिया है वो छह है। आपने दोनों को ऐड किया तो सोलह बटे दो ये आपका मिला आठ। आपने दोनों का अंतर लिया तो चार बटे दो कितना मिला, दो। तो ये शांत जल में नाविक की चाल और ये क्या है, धारा की चाल। उम्मीद है क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। ये आपका पहला सवाल था। क्वेश्चन नंबर दूसरा देखिएगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या है, ये भी आपको एग्जाम्पल बता रहे हैं, ठीक है। सारे एग्जाम्पल होने के बाद हम लोग क्वेश्चन लगाएंगे। तो अभी दूसरा एग्जाम्पल देखिए, दूसरा एग्जाम्पल क्या है। क्वेश्चन आपको दिया गया, एक नाविक धारा के विपरीत पंद्रह किलोमीटर, एग्जाम्पल नंबर टू है, एक नाविक धारा के विपरीत पंद्रह किलोमीटर और धारा की दिशा में पच्चीस किलोमीटर की दूरी तय करता है। धारा की दिशा में पच्चीस किलोमीटर की दूरी तय करता है। यदि उसे प्रत्येक दिशा में पाँच घंटे लगते हैं तो शांत जल में नाव की चाल व नाविक की चाल क्या है। देखिए उसे बोला प्रत्येक दिशा में पाँच घंटे लगते हैं, शांत जल में नाव की चाल या नाविक की चाल। करने का मेथड क्या होगा, पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे, समय पाँच लगा, आपने इसे पाँच से भाग दे दिया, इसकी चाल आ गई। आपने पाँच से भाग दे दिया, इसकी चाल आ गई, दोनों चालें आ गई। ये धारा की विपरीत दिशा में चाल आ गई और ये धारा की दिशा में चाल आ गई, ठीक। आपने क्या किया, दोनों को जोड़ के दो का भाग दिया तो चार मिला और दोनों को घटा के दो का भाग दिया तो एक मिला। ये है नाव की चाल, शांत जल में नाव की चाल, और ये है धारा की चाल, ये नाव की चाल और ये धारा की चाल, ठीक। कैसे इसे और कर सकते हैं आप, ये देखिएगा। ये क्वेश्चन कैसे और किया जा सकता है, इसको करने के लिए आप एक मेथड और लगा सकते हैं। थोड़ा समझिएगा सवाल को, बहुत आसान है। देखिए पहले पंद्रह किलोमीटर गया, पच्चीस किलोमीटर गया, आपने दोनों को ऐड कर लिया, पंद्रह और पच्चीस दोनों को ऐड किया, कितना हुआ चालीस। दोनों के समय बराबर हैं, चालीस में पाँच का भाग दिया मिला आठ। अब देखिए दोनों की चालों का योग हमें आठ मिला और दोनों के योग को किससे भाग देते हैं, दो से। जब योग आपका आठ मिला, आठ ने दो का भाग दिया, आपका आंसर हो गया चार किलोमीटर प्रति घंटे।
डिस्टेंस का अंतर लिया, डिस्टेंस का अंतर जो आ गया वो आपका दस आ गया। पच्चीस और पंद्रह दोनों का अंतर कितना हुआ दस, दस को पाँच से भाग दिया, चालों का अंतर दो आ गया। चालों के अंतर को दो से भाग देंगे, चालों के अंतर को दो से भाग देंगे तो आपका आंसर दो में दो का भाग दिया तो आंसर एक किलोमीटर प्रति घंटे। ये धारा की चाल और ये नाव की चाल। उम्मीद है दूसरा एग्जाम्पल समझ में आ गया होगा। इसके क्वेश्चन आप और देखिएगा, समझिएगा क्वेश्चन को, देखिएगा एक मिनट। जैसे आपसे ये बोला गया कि एक नाव धारा के दिशा में इक्यासी किलोमीटर की दूरी और धारा के विपरीत साठ किलोमीटर की दूरी तय करती है, यदि उसे प्रत्येक दिशा में सात घंटे लगते हैं तो ये धारा की चाल क्या है। करने का मेथड क्या होगा, पहले इक्यासी किलोमीटर बाद में साठ किलोमीटर, दोनों का अंतर हुआ इक्कीस किलोमीटर, इक्कीस किलोमीटर सात घंटे में हुआ तो इनकी चालों का अंतर आ गया और चालों के अंतर को दो से भाग देते हैं तो आपका आंसर एक पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति घंटे, ये आपका आंसर हुआ एक पॉइंट पाँच किलोमीटर प्रति घंटे। तो ऐसा कोई भी क्वेश्चन दिया उम्मीद आप लोग कर लेंगे, ठीक है। एग्जाम्पल नंबर तीन क्या है, एग्जाम्पल नंबर तीन ध्यान दीजिएगा, क्वेश्चन को पढ़िएगा पहले। क्वेश्चन ये है, एक नाविक का शांत जल में वेग छह किलोमीटर प्रति घंटे, धारा का वेग दो किलोमीटर प्रति घंटे है। नदी में नाविक को स्थान ए से बी तक जाने और वापस आने में चार घंटे तीस मिनट लगते हैं, बी के बीच की दूरी क्या है। देखिए शांत जल में वेग दिया है छह और धारा का वेग दिया है दो। देखिए इसका शांत जल में वेग छह है और धारा का वेग दो है, तो धारा की दिशा में इसकी चाल आठ होगी, विपरीत दिशा में चार होगी। हमने यहाँ पे ये माना कि माना वह दूरी x है, x बटे आठ किया, x बटे चार किया, तो दो दूरी बटे चाल समय, दूरी बटे चाल समय और दोनों के समय का योग साढ़े चार घंटे। दोनों के समय का योग कितना हुआ, साढ़े चार घंटे। आपने इसका एल सी एम लिया आठ, ये हो गया x, ये हो गया टू एक्स, टोटल हो गया नौ बटे दो, ये आपका हो गया थ्री एक्स बटे एट बराबर नौ बटे दो, इसे तीन से भाग दिया तीन, दो से भाग दिया चार, तो आपका x का मान आ गया बारह किलोमीटर। ये आपका आंसर हो गया। ये आपका पहला मेथड हुआ। दूसरा मेथड क्या होगा, दूसरा मेथड भी देख सकते हैं, समझ सकते हैं इस क्वेश्चन को बेसिक के अलावा x मान के मानने के अलावा कैसे किया जा सकता है। पहले इसकी चाल धारा की दिशा में चाल आठ हो गई, विपरीत में चार हो गई, सेम वही मेथड है, बस x नहीं मानेंगे हम लोग, ठीक है। देखिएगा एक ऐसी दूरी माने जो इससे घट जाए, आठ से भाग दिया एक, चार का भाग दिया दो, जाने का समय एक, आने का समय दो, कुल समय तीन, तीन है तो दूरी आठ, क्वेश्चन में साढ़े चार दी है, तीन का मान आठ तो साढ़े चार का मान बारह, क्योंकि तीन का मान चार इसलिए आठ साढ़े चार का मान ये आपका हो जाएगा। देखिएगा आठ बटे तीन गुणे साढ़े चार, इससे भाग दिया वन पॉइंट फाइव, तो आंसर कितना आ गया बारह। ये आपका एक मेथड बन गया। हम इसको रेशियो से भी कर सकते हैं, कैसे रेशियो से करेंगे आप ये भी देख लीजिए। इस क्वेश्चन कैसे अनुपात समानुपात से करते हैं, ठीक है।
देखिए धारा की दिशा में चाल आठ हो गई, विपरीत दिशा में चाल चार हो गई, तो इनकी जो चालों का अनुपात हुआ, चालों का अनुपात दो अनुपात एक हुआ। तो इनके द्वारा लिए गए समय का जो रेशियो हुआ, समय का अनुपात एक और दो हुआ। एक और दो कुल समय कितना हुआ तीन, और तीन का मान साढ़े चार दिया है तो एक का मान डेढ़ हुआ, एक का मान डेढ़ तो दो का मान तीन। अब इससे क्या क्या क्वेश्चन बना, जाने में उसे कितना समय लगा तो आंसर डेढ़ घंटे, वापस आने में समय कितना लगा तीन घंटे। चाल कम है तो चाल ज्यादा है तो समय कम, चाल कम है तो समय ज्यादा। आठ का गुणा डेढ़ से कराइए तो भी बारह आएगा, चार का गुणा तीन से कराइए तो भी बारह आएगा, तो डिस्टेंस कितनी है बारह किलोमीटर। तो ये आपका क्वेश्चन नंबर एग्जाम्पल नंबर तीसरा था। उम्मीद है क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। एग्जाम्पल नंबर फोर समझिएगा। एग्जाम्पल नंबर फोर क्या था आपको दिया गया है, क्वेश्चन देखिए, समझिए, पढ़िए पहले क्वेश्चन को। सवाल ये दिया गया कि शांत जल में एक नाव तेरह किलोमीटर प्रति घंटे की चाल चलती है और धारा का वेग चार किलोमीटर प्रति घंटे है। धारा के अनुकूल अड़सठ किलोमीटर की दूरी तय करने में कितना समय लगेगा। देखिए इसका शांत जल में जो वेग दिया गया वो आपको तेरह दिया गया है, इस नाव का वेग तेरह दिया गया है, और जो धारा का वेग दिया गया, धारा का वेग चार दिया गया है, तो धारा की दिशा में कितना हुआ सत्रह और जाना कितना है अड़सठ, तो आपका आंसर हो गया चार घंटे का समय लगेगा। ये आपका आंसर है चार घंटे का समय लगेगा। एग्जाम्पल नंबर पाँच क्या, एग्जाम्पल नंबर पाँच भी पढ़ लीजिए, क्वेश्चन को देख लीजिए, क्वेश्चन क्या है समझिए। क्वेश्चन ये है, एक नाव धारा के विपरीत तीस किलोमीटर की दूरी दो घंटे तीस मिनट में तय करती है और धारा के विपरीत इतनी दूरी तीन घंटे पैंतालीस मिनट में तय करती है, धारा का वेग क्या है। देखिए पहले तीस किलोमीटर, बाद में भी तीस किलोमीटर, पहले जो जाने का समय है वो आपको दिया गया है दो घंटे तीस मिनट। आप इसे ऐसा लिख सकते हैं और आप इसे ऐसा भी लिख सकते हैं, मतलब पाँच बटे दो लिखा आपने तो पाँच दो पर पहुंचा, इससे भाग दिया छः और छः दूनी बारह, ये धारा की दिशा में चाल आ गई, ठीक। और विपरीत दिशा में जो दिया गया है वो आपको तीन घंटे पैंतालीस मिनट दिया गया है, पैंतालीस बटे साठ किया तो ये तीन बटे चार हुआ, तो ये आपका हो गया पंद्रह बटे चार। जब आपने पंद्रह बटे चार किया तो ये आ गया दो और ये कितना आ गया आठ। आपको मिला बारह और आठ, दोनों को जोड़ के दो का भाग दिया, दोनों को जोड़ा तो बीस बटे दो किया तो ये आपका दस आ गया, दोनों के अंतर को दो से भाग दिया, दोनों का अंतर चार हो गया, दो का भाग दिया ये, तो ये नाव की चाल और ये धारा की चाल, तो आपके आंसर हो गए दस और दो। दस यहाँ पे क्या है शांत जल में नाव की चाल और दो क्या है धारा की चाल। एग्जाम्पल नंबर सिक्स क्या है, एग्जाम्पल नंबर सिक्स पढ़ लीजिएगा। सवाल है क्या, थोड़ा अच्छा सवाल है, कैसे करना होगा आपको ये समझाते हैं, ठीक है। देखिए नदी में धारा का वेग दो किलोमीटर प्रति घंटे है और एक मोटर बोट छह किलोमीटर की दूरी पर जाकर वापस आने में तैंतीस मिनट का समय लेती है। मोटर बोट की शांत जल में चाल क्या है। देखिए मोटर बोट जाती कितना है छह किलोमीटर और वापस कितना आती है छह किलोमीटर, तो जाती छह है, हमने माना नाव की चाल ये है, धारा की चाल ये है, नाव की चाल ये है, धारा की चाल ये है। जब ये नाव धारा की दिशा में गई तो दो इसमें जोड़ दिया, विपरीत में आई तो दो घटा दिया, और दोनों के समय का जो योग दिया है वो आपको तैंतीस मिनट दिया है। आपने तैंतीस मिनट को घंटे में चेंज किया तो बटे साठ कर लिया।
आप इसे सॉल्व कर लें, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। या और कैसे कर सकते हैं, आप इसे तीन से काटा पहले आपने तो यहाँ पे ग्यारह हो गया, आपने तीन से काटा तो यहाँ दो बचा, इस दो को आपने नीचे भेज दिया तो यहाँ पे एक सौ बीस हो गया। तो अब ये क्या मिल जाएगा, one upon x plus two हो गया plus one upon x minus two हो गया बराबर ग्यारह बटे एक सौ बीस हो गया। अब यहाँ पे नंबर एज्यूम किए जा सकते हैं, कैसे, एक सौ बीस किसका एल सी एम है, बीस और चौबीस का हो सकता है क्योंकि इसका अंतर चार है। हमें यहाँ पे ये भी दिमाग लगाना है कि प्लस टू और माइनस टू अंतर चार का है, हमें ऐसे नंबर एज्यूम करने हैं जिनका अंतर चार हो, ठीक है। तो आपने ऐसे नंबर एज्यूम किए, आपने देखा इसका एल सी एम एक सौ बीस है, इससे भाग दो छः, इससे भाग दो पाँच, तो ये आपका एक सौ बीस बटे ग्यारह मतलब ग्यारह बटे एक सौ बीस मिल गया, तो आपका आंसर हो गया। आंसर क्या हुआ, ये बाई बीस और चौबीस जो मिला तो x plus two का मान बीस, ठीक है, या चौबीस जो भी आपको मिला, तो अगर बीस मिला तो इससे x का मान जो मिल जाएगा कितना हुआ बाईस। दोनों में x का मान इक्वल आएगा, जब x का मान इक्वल आएगा तो आंसर कितना है बाईस किलोमीटर प्रति घंटे। बाईस में दो जोड़ा तो चौबीस, बाईस में दो घटाया तो बीस, आपको बीस चौबीस मिल गया, आपका आंसर हो गया। ये सवाल बहुत अच्छा सवाल है। अच्छा क्यों हुआ, क्योंकि यहाँ तैंतीस मिनट दिया गया है, अगर नंबर पूरे पूरे दिए होते तो क्वेश्चन ये बहुत आसान हो जाता, ठीक है। तो ये आपके एग्जाम्पल खत्म हो गए। स्टार्ट करते हैं एक्सरसाइज, क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। चलिए पहला क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। पहला क्वेश्चन क्या है, ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन बोला गया है एक नाव धारा की दिशा में चौबीस किलोमीटर की दूरी तय करने में चार घंटे लेती है, धारा के विपरीत इतनी दूरी तय करने में छह घंटे लेती है, शांत जल में नाव की चाल क्या है। देखिए चौबीस किलोमीटर की दूरी तय करने में धारा की दिशा में चार घंटे और विपरीत में छह घंटे। देखिए आपको मालूम है जब धारा की हमें यहाँ निकालना है धारा की चाल, ठीक है, तो करना क्या होगा, चौबीस किलोमीटर चार घंटे में आपने चार का भाग दिया तो ये धारा की दिशा में चाल आ गई, चौबीस में छह का भाग दिया तो धारा की विपरीत दिशा में चाल आ गई, दोनों को जोड़ के दो का भाग दिया तो पाँच किलोमीटर प्रति घंटे, दोनों को घटा के दो का भाग दिया तो एक किलोमीटर प्रति घंटे, ये नाव की चाल और ये धारा की चाल। तो आपको क्वेश्चन पहला क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर दूसरा क्या है, क्वेश्चन नंबर दूसरा ध्यान दीजिएगा। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन दूसरा पढ़ लीजिएगा। एक नाव धारा की दिशा में आठ किलोमीटर की दूरी एक घंटे में तय करती है, धारा के विपरीत दो किलोमीटर की दूरी एक घंटे में तय करती है, धारा का वेग क्या है। देखिए आठ किलोमीटर की दूरी एक घंटे में तो इसकी चाल हो गई, और दो किलोमीटर दूरी एक घंटे में तो ये इसकी चाल हो गई। एक घंटे में मतलब प्रति किलो एक किलोमीटर प्रति घंटे दो किलोमीटर प्रति घंटे तय करती है। बोला धारा की चाल क्या है, दोनों के अंतर छः को दो से भाग, धारा की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटे, तो आपका आंसर हो गया धारा की चाल तीन किलोमीटर प्रति घंटे। अगला क्वेश्चन क्या, अगला क्वेश्चन ध्यान दीजिएगा।
अगला क्वेश्चन है, एक नाविक एक नाविक धारा के अनुदिश, अनुदिश मतलब धारा की दिशा में पाँच मिनट में एक किलोमीटर जाता है। पाँच मिनट में, क्वेश्चन नंबर तीसरा है ये, पाँच मिनट में एक किलोमीटर। अच्छा बताइए, अगर पाँच मिनट में एक किलोमीटर तो एक घंटा इसका बारह गुना हुआ, तो बारह गुना कितना हुआ, बारह किलोमीटर, तो इसकी चाल आ गई बारह किलोमीटर प्रति घंटे। ये धारा की दिशा में चाल हो गई। आगे बोला धारा की विपरीत दिशा में एक घंटे में छह किलोमीटर, एक घंटे में छह किलोमीटर, एक घंटे में छह किलोमीटर, तो इसकी चाल क्या हो गई, छह किलोमीटर प्रति घंटे। आपने आगे क्या पूछा है, धारा का वेग क्या है। इन दोनों के अंतर, इन दोनों का अंतर जो हुआ, बारह में छह गया, छह मिला को दो से भाग दिया तो ये आपका धारा का वेग है। दोनों को जोड़ के दो का भाग दिया तो क्या आ जाएगा, शांत जल में नाव का वेग। तो आपका क्वेश्चन नंबर तीसरा हो गया। क्वेश्चन नंबर चौथा क्या है, क्वेश्चन पढ़ लीजिएगा। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन ये, एक नाव धारा के विपरीत दिशा में अड़तालीस मिनट में बारह किलोमीटर जाती है, बारह किलोमीटर अड़तालीस मिनट में जाती है। आपने इसे घंटे में चेंज किया तो बारह चौको अड़तालीस, बारह पंचे साठ, पाँच ऊपर पहुंच गया, चार से भाग दिया तीन, तो इसकी वेग आ गया पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटे। आगे उसने बोला धारा की दिशा में दूरी दो किलोमीटर प्रति घंटे, तो धारा की चाल, तो धारा की चाल दी है या आपको दो किलोमीटर प्रति घंटे दी है। पूछा शांत जल में नाव का वेग क्या है। देखिए पहले धारा के विपरीत जाती है और ये धारा का वेग है, ये धारा के विपरीत है और ये धारा का वेग है, तो विपरीत में वेग घटता है, कितना घटा होगा दो, तो ये होगा वेग दो घटा पंद्रह है, तो x का मान कितना है सत्रह। शांत जल में नाव का चाल कितनी है सत्रह किलोमीटर प्रति घंटे, तो आपका आंसर हो गया सत्रह किलोमीटर प्रति घंटे। ठीक है, ये आपके चार एग्जाम्पल हुए। बच्चों आपको क्वेश्चन अगर समझ में आ रहे हैं तो ठीक है, अच्छी बात है। ठीक है, अगर आपको लग रहा है स्पीड बहुत ज़्यादा है तो आप बताइए स्पीड और कम कर दी जाए, या ठीक है तो कम करके बता दिया करिए सर स्पीड ठीक है। हम चाहते हैं कि आपकी एक क्लास में कम से कम दस सवाल हो जाएं, आप लोग थोड़ा सा मेहनत करिए, हम आपको पूरी किताब पढ़ाने के लिए तैयार, पूरी किताब आपको पढ़ाएंगे। Thank you class.